Bhopal की खबर के साथ, जहां टिकट न मिलने से नाराज Congress कार्यकर्ताओं ने विरोध जताया है। कई पूर्व पार्षदों ने पार्टी से इस्तीफा दिया है। पूर्व पार्षद अब्दुल सफीक खान ने इस्तीफा दे दिया, तो वहीं मुनव्वर अली और शाहिद अली का नाम भी सामने आया है जिन्होंने इस्तीफा दिया है। नजमा अंसारी और इख्तियार अहमद का नाम भी सामने आया है। इन सभी कार्यकर्ताओं ने इस्तीफा दे दिया है। कई जिला पदाधिकारियों ने भी इस्तीफा दिया है। बता दें कि कल जब पिचासी पार्षद प्रत्याशियों के नामों का ऐलान हुआ था, उसके बाद से लगातार Congress में विरोध के सुर भी उठ रहे थे। टिकट ना मिलने से नाराज कार्यकर्ता कहीं विरोध जता रहे थे तो कहीं नारेबाजी कर रहे थे। और अब खबर मिली है कि आधे दर्जन से ज्यादा कार्यकर्ताओं ने पार्टी का हाथ छोड़ दिया है। कई पूर्व पार्षदों ने पार्टी से इस्तीफा दिया है, जिसमें पूर्व पार्षद अब्दुल सफीक खान, मुनव्वर अली, शाहिद अली, नजमा अंसारी और इख्तियार अहमद का नाम शामिल है। तो टिकट नहीं मिलने से नाराज हैं ये सभी और अब पार्टी छोड़ने का फैसला ले चुके हैं। चलिए इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता आकर्ष लाइव जुड़ गए, उनका रुख कर लेते हैं। आकर्ष, हमने देखा कल जैसे ही पार्षद प्रत्याशियों के नामों की घोषणा हुई, उसके बाद से लगातार Congress कार्यकर्ता विरोध जता रहे हैं, मुर्दाबाद के नारेबाजी कर रहे हैं और सोशल मीडिया पर भी कहीं ना कहीं सुगबुगाहट तेज थी जब कई कार्यकर्ता इस्तीफे की बात कर रहे थे। अब हम देख पा रहे हैं कि आधा दर्जन से ज्यादा जो कार्यकर्ता है उन्होंने इस्तीफा दे दिया है।
जी सुवांगी, Congress पार्टी में जब से ही पार्षदों के टिकटों का ऐलान हुआ है, जब से विरोध के सुर लगातार देखने को मिल रहा है। और इस वक्त मैं उत्तर विधानसभा में मौजूद हूं और जहां पर आप देख सकते हैं कि आधा दर्जन से ज़्यादा जो पूर्व पार्षद हैं वो यहां पर मौजूद हैं। और इसमें से मैं आपको बताना भी चाहूँगा, अब्दुल शफीक खान जो है पूर्व पार्षद हैं और साथ में कार्यवाहक अध्यक्ष हैं जिला Congress कमेटी शहर Bhopal के। इसके साथ ही नाजमा अंसारी हैं, वो पूर्व पार्षद हैं, वो भी कार्यवाहक अध्यक्ष हैं जिला Congress कमेटी की। उसके बाद यदि हम बात करें सबीन सबाना शाहिद अली भी हैं, इसमें पूर्व पार्षद हैं, शाहिद अली जो है पूर्व पार्षद वो भी हैं, मुनव्वर अली भी हैं पूर्व पार्षद। इसी तरीके से हम यदि बात करें तो अलग अलग जिला स्तरीय कमेटी की बात करें, प्रदेश स्तरीय Congress कमेटी के जो सदस्य हैं या कुछ ना कुछ पद पर हैं, उन तमाम लोगों ने विरोध अपना जताया और यही कारण है कि इस्तीफा उन्होंने तैयार करके रखा है। मैं इस्तीफा भी उनको दिखाना चाहूँगा। इस तरीके का इस्तीफा जो है कैलाश मिश्रा जो माननीय अध्यक्ष हैं उनके नाम का एक किया गया है और इसमें तमाम लोगों के नी, पीछे नीचे आप साइन भी देख सकते हैं, जितने सत्रह लोग दिखाए जा रहे हैं पूर्व पार्षद और समेत जो जिला Congress और प्रदेश Congress कमेटी के जो किसी न किसी पद पर हैं। तो विरोध के स्वर लगातार बने हुए हैं और हम बात भी करेंगे जो सबसे पहले अब्दुल सफीक खान साहब हैं उनसे बात करेंगे। सर, क्या कारण रहा जो आप लोग इस्तीफा दे रहे हैं?
जो नगर निगम के चुनाव में टिकटों का जो बंटवारा हुआ है, जो बंदरबाट हुई है, वो बिल्कुल आश्चर्यजनक है। जो लोग Congress में तीस तीस चालीस चालीस साल से जुड़े हुए हैं, तीन तीन चार चार बार पार्षद के पद पर रह चुके हैं, वर्तमान में पार्षद रहे, मतलब उसके बाद ढाई साल से पार्षद का चुनाव नहीं हुआ था, तो वो वर्तमान में पार्षद माने जाएंगे। वो ये नियम है Congress का कि सिटिंग विधायक हो या सिटिंग पार्षद हो, उनकी, उनका, उनको टिकट दिया जाता है। लेकिन यहाँ नई परंपरा चली है कि जितने भी पुराने पार्षद थे और जितने भी सिटिंग पार्षद थे और जो पुराने कार्यकर्ता थे, जो तीस तीस चालीस चालीस साल से Congress के साथ मेहनत कर रहे थे, उनको टिकट नहीं दिया।
क्यों, क्यों, क्यों नहीं दिया गया?
साहब, ये Congress की नीति के कारण हुआ।
क्या
जहां तक हमने अखबारों में सुना था कि ये कहा जा रहा था कि उनको टिकट दिया जाएगा जो जीतने की संभावना हो, लेकिन यह टिकट उनको दिया गया जो कि बांटने वाले के चहीते हों। और माननीय कमलनाथ जी जो कि प्रदेश अध्यक्ष हैं, उनके द्वारा ये कहा गया कि जो भी विधायक हैं क्षेत्रीय, उनको अधिकृत कर दिया गया है कि वो जो भी सूची देंगे उसको फाइनल माना जाएगा। तो विधायकों की मंशा जो थी उसके हिसाब से टिकट दिए गए हैं और उनकी मंशा के हिसाब से जो सीनियर लोग हैं उनको नेगलेक्ट किया गया है।
शाहिद अली शाहिद अली साहब आप भी हैं, तीन बार पार्षद रहे हैं, आपकी पत्नी पार्षद रही हैं, क्या कारण रहा आप दोनों में से किसी को टिकट नहीं दिया जबकि ओबीसी सीट आपकी रही है?
देखिए, कारण तो सिर्फ यही है कि वो नहीं चाहते थे, उनके बच्चे चाहते थे कि उनके दोस्तों को टिकट दें, नई, नई उम्र के बच्चों को टिकट दिया है, उनकी अम्मा को टिकट दिया है जिनका कोई वजूद नहीं है, ना तो वार्ड में उन्हें कोई पहचानता है, ना उन्होंने Congress के लिए कोई कंट्रीब्यूशन है। वो उनके हस्बैंड खुद चुनाव लड़ चुके हैं समाजवादी पार्टी से विधायक के खिलाफ, वो कैलाश मिश्रा के खिलाफ चुनाव लड़ चुके हैं पार्षद का निर्दलीय, उनकी बीवी को टिकट दिया गया।
मुनव्वर अली साहब, इस्तीफे से काम बन जाएगा?
इस्तीफे से काम क्यों नहीं बनेगा? आज देखना Congress पार्टी वैसी कमज़ोर होती जा रही है और इतने ता, भारी तादाद में अगर Congress के पार्षद इस्तीफा देंगे तो कल आने वाली विधानसभा सीट खतरे में आ जाएगी। दूसरा ये कि जिनको टिकट दिया है वो टिकट ऐसे लोगों को दिया है जिनकी छवि बहुत ख़राब है। अपन पहले अपन चाहते अरे छवि क्या इतनी खराब है, जुआ सट्टा शराब माफिया दुनिया के वो हैं, क्या Congress के वो नहीं थे कार्यकर्ता अच्छे जो साफ सुथरी छवि के जिनको टिकट दिया जाता, ऐसी छवि के लोगों को टिकट दिया जाता है जिससे Congress पार्टी की छवि खराब हो गई।
कैसी, कैसी छवि वालों को दिया?
दिख तो रहा है सामने, सामने तो है उसको।
आपसे भी बात करेंगे, आप प्रदेश Congress कमेटी के
सेक्रेटरी हूं मैं प्रदेश Congress कमेटी में। जिस तरह से उत्तर Bhopal में हर वार्डों में टिकटों का बंदरबाट की गई है वो बहुत ही निराशजनक है, खेदजनक है और हम सब कार्यकर्ता बहुत दुखी हैं जिस तरह से टिकटों को बांटा गया है। निश्चित तौर पर Congress को बहुत भारी नुकसान होगा इस बार के नगर निगम चुनाव में और आने वाले विधानसभा चुनाव में।
आप तमाम लोग जो हैं निर्दलीय लड़ने जा रहे हैं। अब
जी हाँ, हम लोगों ने अभी तो इस्तीफा दिया है और इसके बाद हमारी मीटिंग होगी, उस बैठक में निर्णय लिया जाएगा कि हम लोगों को, हम लोगों ने सबने पर्चे भर दिए हैं और सबने अपने अपने वार्डों से पर्चे भर दिए हैं और हम बैठक के बाद ये निर्णय लेंगे कि हमें क्या करना है।
नाजा मैडम, महिला को बढ़ाने की Congress बात करती है, आप तो सिटिंग पार्षद हैं, आपको भी नहीं दिया टिकट।
जी मालूम नहीं, मैं तो खुद ही हैरान हूँ कि क्या कारण रहा कि मैं इतनी वफादार अपनी पार्टी के प्रति, अपने नेता के प्रति और अपने वार्ड के प्रति वफादार रही हूँ, उसके बाद मुझे ये सिला मिला है। पार्टी ने मुझे इस लायक नहीं समझा।
आपसे कहीं चूक हो गई या फिर पार्टी ने, पार्टी चूक हो गई?
नहीं, पार्टी मैं, मेरी जानिब से तो कोई चूक नहीं हुई है। आप मेरे वार्ड में जाकर सर्वे कर सकते हैं। मेरे वार्ड के कुछ क्षेत्र ऐसे थे जो बड़ी दयनीय दशा में थे और उस दशा को मैंने अपने भरसक प्रयत्नों से सुधारा। आप खुद जाकर सर्वे कर सकते हैं।
आप अब क्या करने वाली हैं आप?
मैं देखते हैं हमारे साथी, अभी तो हम इस्तीफा दे रहे हैं पार्टी से, उसके बाद हमारे साथी हैं, हमारे सीनियर लीडर भी मेरे साथ हैं, मेरे अपने भाई।
इस्तीफा दे आपको नहीं लगता आपने 30 से 40 साल पार्टी को दिए, इस तरीके से आप इस्तीफा देंगे तो पार्टी कमजोर होगी, बाद में मौका मिल सकता था?
देखिए, इसमें मैं आपको एक बात स्पष्ट बता दूं कि Congress जो कमज़ोर हो रही है वो किसी और की वजह से नहीं हो रही, Congress अपनी ही वजह से कमज़ोर हो रही है। Congress के अंदर जब जब चुनाव आते हैं, टिकट बांटने की बात आती है, तो वो कार्यकर्ता जिनको मिलना चाहिए, जो जो मेहनत करते हैं, ज़मीनी मेहनत करते हैं, उनको हटा दिया जाता है और चापलूस और खुशामद पसंद लोगों को ले आया जाता है। तो उससे तो नुकसान होना ही है Congress को।
मुनव्वर भाई, बोला जा रहा है कि जो 3 से 4 साल से लगातार बने हुए हैं पार्षद, उनको टिकट।
बिल्कुल आकर्ष, तो हम सुन पा रहे हैं किस तरह से कार्यकर्ता नाराज हैं और जैसा कि कहा जा रहा है कि लगातार ये बात भी कार्यकर्ता बोलते नजर आ रहे हैं कि Congress खुद से ही हारती है। Congress जब पार्टी में टिकट बांटती है तो ये नहीं देखती है कि कौन सा कार्यकर्ता काम करता है कौन सा नहीं। बड़ी बात कही है और देखिए एक साथ इतने सारे लोगों ने पार्टी का हाथ छोड़ा है तो कहीं ना कहीं नाराजगी है जिस तरह से टिकट बटे हैं। देखना होगा कि आगे क्या कुछ रुख ये सभी कार्यकर्ता अपनाते हैं। फिलहाल इन्होंने Congress को अलविदा बोल दिया है।